NAMASKAR, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Masroom curry masala, जो कि बनाने में भी बहुत आसान है और खाने में तो उससे भी ज़्यादा आसान। इसे आप पराठे के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए या फिर चावल के साथ खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो देर किस बात की है, चलिए बनाते हैं आज की जायकेदार रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी Masroom को पतला और हल्का मोटा स्लाइस में कट कर लिया है और साथ में ही मैंने यहाँ पर थोड़े से प्याज लिए हैं और 4-5 लहसुन की कलियाँ। तो मैं यहाँ पर इसे Masroom को थोड़ा सा पानी में बॉईल करूँगी। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक टोपिया में पानी चढ़ा देंगे और गैस को ऑन कर देंगे। और जब पानी हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे Masroom. तो हम इसमें Masroom को ऐड कर लेते हैं और इसे 1-2 मिनट के लिए या फिर उबाल आने तक कुक करेंगे। और जब तक Masroom में उबाल आता है तब तक हम प्याज को भी फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और इसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल। मैं ज़्यादातर खाना सरसों के तेल में ही कुक करती हूँ क्योंकि उसमें खाना बहुत ही टेस्टी बनता है। तो फिर हम इसमें छौंक लगाएंगे। छौंक लगाने के लिए मैंने यहाँ पर लाल मिर्च, तेज़पत्ता, लहसुन, जीरा, काली मिर्च और सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और इसे हम खुशबू आने तक कुक करेंगे। और देखिए यहाँ पर Masroom में भी उबाल आ चुका है, तो हम इसे छान लेते हैं और इसे ठंडा होने देंगे। आपने बहुत बार, हजारों बार खाई होंगी Masroom ki sabzi. अगर आप एक बार ये Masroom ki sabzi अपने घर पे बनाइएगा ना तो बड़े क्या बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे। और आप अगर नॉनवेज खाते हैं तो आप नॉनवेज खाना छोड़ देंगे। अब देखिए छौंक में खुशबू आ गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज को और इसे हल्का ब्राउन होने तक हम कुक करेंगे। और इसे जल्दी पकने के लिए हम इसमें थोड़ा सा साल्ट भी ऐड कर देंगे ताकि यह जल्दी ब्राउन हो जाए।
और इसे कवर कर कर कुक करेंगे। देखिए 1-2 मिनट के बाद हमारे प्याज में हल्का ब्राउन आ चुका है। हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो मसाले में हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी और साथ में ही हम ऐड करेंगे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। आप इसी टाइम में ये दोनों चीज़ इसमें ऐड करिएगा और इसे धीमी आंच पर कुक करिएगा हल्का पानी ऐड कर, और इसे कवर कर कर कुक करिएगा ताकि इसकी खुशबू पूरी अच्छी तरह से फैले। और फिर हम इसी स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी और इसे भी 1-2 मिनट के लिए कुक करेंगे। आप लोग ज़्यादातर कसूरी मेथी खाना जब उबाल आ जाता है तब आप ऐड करते हो, आप उस टाइम मत ऐड करिएगा। और साथ में ही आप ऐड करिएगा यहाँ पर उबले हुए Masroom को और इसे भी 1-2 मिनट तक हम कुक करेंगे। साथ में ही हम 1-2 मिनट के बाद इसमें ऐड करेंगे और सारे मसाले जिसका हम वीडियो के लास्ट में नोट कर दिए हैं, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। देखिए 1-2 मिनट कुक करने के बाद इसमें कितना अच्छा तरह से कलर आया है और तेल भी ऊपर छोड़ चुका है। तो हमारे मसाले अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। फिर हम इसे, अगर आप चाहते हैं ग्रेवी आप इसी तरह का खाना, तो आप पराठे के साथ इसी तरह से ही रखिएगा। और अगर आप चावल के साथ खाना चाहते हैं तो आप इसमें 1 गिलास पानी ऐड करिएगा और इसे उबाल आने तक कुक करिएगा। तो हमने यहाँ पर 1 गिलास पानी लिया है और साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। ये गरम मसाला होममेड मसाला है और इसे हम धीमी आंच पर उबाल आने तक कुक करेंगे। और जो कलछी में लगा हुआ है उसमें भी हम हल्का सा पानी दे देंगे और इसे हमें वेस्ट क्यों करना। फिर हम इसे कवर कर कर 1-2 मिनट तक उबाल आने तक हम कुक करेंगे। 1-2 मिनट हो चुका है। अब इसमें अच्छी तरह से उबाल हो गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। देखिए कितनी अच्छी तरह से तैयार है, है ना इसके सामने नॉनवेज फेल। यकीन नहीं आता तो एक बार, सिर्फ एक बार आप इसी मेथड से अपने घर पर इसे ट्राई करिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर कर बताइएगा कि कैसा बना है। फिर इसे हम बंद कर देंगे और हम इसमें छौंक लगाएंगे। तो छौंक लगाने के लिए हम दोबारा घी को गर्म करेंगे जीरे के साथ और इसे बिना ढक्कन हटाए इसमें ऐड कर देंगे ताकि इसकी खुशबू पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर ले घी को।
तो देखिए तैयार है गर्मा गर्म Masroom curry masala. अब हम इसे सर्व करेंगे। तो अब आई सर्व करने की बारी। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक बाउल लेंगे और इसे बाउल में ऐड कर देंगे। मुझे तो देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो लीजिए है तैयार है आपके लिए, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए Masroom curry masala. अगर आप इसकी रेसिपी अपने घर पर ट्राई करना चाहते हैं तो इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए, जो कि सारे इंग्रेडिएंट्स ये हैं, या फिर आप मेरे वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 एक लाइक तो ज़रूर बनता है। और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं और या फिर आप बिहारी या फिर वेजिटेरियन या फिर इंडियन रेसिपी के जिस दिलचस्प हैं और उसका लुत्फ़ उठाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर SABSCRIBE कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो हमेशा अपने चैनल पर लाती रहती हूँ। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR।